हेलो एवरीवन, इस मूवी का नाम है no way up, जो कि 2024 में रिलीज हुई है। इस कहानी में एक एरोप्लेन कहीं समुद्र में क्रैश हो जाता है। इस प्लेन में जितने भी पैसेंजर होते हैं उनके पास ऑक्सीजन की कमी होती है और प्लेन के बाहर खतरनाक शार्क होती है जो एक एक पैसेंजर को शिकार करके मार देती है और ऊपर जाने का कोई भी रास्ता नहीं होता है। ये एक यूनिक और बेहतरीन सर्वाइवल स्टोरी है। तो चलिए मूवी को एक्सप्लेन करते हैं। मूवी के स्टार्टिंग सीन में एक लड़की पानी की गहराई में डूब रही होती है और पानी में ही उसकी मौत हो जाती है कि तभी ब्रेंडन नाम के आदमी की आंख खुलती है। दरअसल ये उसका एक बुरा सपना होता है। ब्रेंडन गवर्नर की बेटी एवा का प्रोफेशनल बॉडीगार्ड होता है जो हमेशा एवा के साथ ही रहता है। अब ब्रेंडन और एवा एक एयरपोर्ट पर पहुंचते हैं जहां पर काइल और जेड नाम के दो लड़के एवा का वेट कर रहे होते हैं। एवा उन दोनों से मिलती है। ये एक वेकेशन टूर पर जाने वाले हैं। जब उन्हें पता चलता है कि ब्रेंडन भी उनके साथ चलने वाला है तो वो इस बात से खुश नहीं होते। इस पर एवा उन्हें बताती है कि वो बिना सिक्योरिटी के कहीं पर भी नहीं जा सकती और ये उसके पिता का आदेश है। फिर वो सभी एरोप्लेन में चढ़ जाते हैं। वो तीनों एक सीट पर बैठते हैं और ब्रेंडन अलग सीट पर बैठता है। फिर एरोप्लेन उड़ान भरता है। थोड़ी देर बाद प्लेन हिलने लगता है जो कि शुभ संकेत नहीं होता। फिर हम देखते हैं कि प्लेन का इंजन गर्म हो गया है। पायलट यात्रियों को बताता है कि शायद कोई पक्षी इंजन से टकरा गया है, इसलिए कोई चिंता की बात नहीं है। लेकिन प्लेन फिर से हिलने लगता है। प्लेन के इंजन में आग लग जाती है। तभी पायलट सभी को सीट बेल्ट बांधने के लिए कहता है। ये सब सुनकर सभी पैनिक हो जाते हैं। तभी इंजन में आग लग जाती है और इंजन में ब्लास्ट हो जाता है, जिससे प्लेन का एक हिस्सा टूट जाता है। इंजन के टकराने से एक यात्री की मौत हो जाती है। प्लेन में छेद हो जाने के कारण एयर प्रेशर बढ़ जाता है और सभी सामान हवा में उड़ने लगता है। यात्रियों के बैग भी निकलकर उनके सिर पर गिरने लगते हैं। जिन यात्रियों ने सीट बेल्ट नहीं लगाई होती है वो भी हवा के दबाव के कारण प्लेन से बाहर हवा में उड़ जाते हैं। अपनी जान बचाने के लिए लोग एक दूसरे का हाथ भी पकड़ते हैं, लेकिन इसका कोई भी फायदा नहीं होता क्योंकि प्लेन के एक हिस्से में बहुत बड़ा छेद हो गया होता है। ब्रैंडन भी एक आदमी को पकड़ता है, लेकिन हवा के दबाव के कारण वो भी उड़ जाता है। एक दूसरा आदमी सीट को पकड़े हुए होता है, लेकिन सीट भी ज्यादा देर तक टिक नहीं पाती और वो आदमी सीट के साथ ही उड़ जाता है। उसके बाद एयर होस्टेज भी एक आदमी को बचाने की कोशिश करती है, लेकिन वो भी उस आदमी के साथ उड़ जाती है। इस तरह बहुत से यात्री मारे जाते हैं। कुछ देर बाद प्लेन तेजी से नीचे की तरफ जाने लगता है और समुद्र में कहीं क्रैश हो जाता है, जिससे प्लेन में पानी भरना स्टार्ट हो जाता है। फिर ब्रेंडन को एक लोहे का टुकड़ा आकर लगता है, जिसके कारण आगे की सीट खिसक जाती है।
और वो सभी लोग कुचलकर मारे जाते हैं। फिर हम देखते हैं कि प्लेन धीरे धीरे समुद्र के नीचे जा रहा होता है और आखिर में वो समुद्र तल पर पहुंच जाता है और रुक जाता है। इस समय प्लेन वर्टिकल फॉर्म में सीधा होता है, जिससे प्लेन के अंदर एयरलॉक बन जाता है, जो कि यात्रियों के लिए एक अच्छी बात थी। अब एवा और उसके दोस्त और फ्लाइट अटेंडेंट डेनियल अभी भी जिंदा हैं। उनमें से काइल की हाथ की हड्डी टूट चुकी है। सभी पानी की तरफ देख रहे होते हैं। उन्हें जहाज के बाहर बहुत ही डरावनी आवाजें सुनाई दे रही होती हैं कि तभी ब्रेंडन एक लड़की और उसकी दादी को पानी से बाहर निकाल कर लाता है। लड़की का नाम रोज होता है और दादी का नाम मार्डी होता है। पानी मार्डी की छाती में घुस गया होता है, इसीलिए डेनियल उसकी छाती को जोर जोर से दबाता है, जिससे मार्डी को जल्दी ही होश आ जाता है। फिर रोज ब्रेंडन से अपने दादाजी के बारे में पूछती है। ब्रेंडन कहता है कि मुझे खेद है कि मैं उन्हें नहीं बचा पाया और वो अब इस दुनिया में नहीं रहे। ऐसा सुनकर सभी लोग काफी डर जाते हैं, लेकिन ब्रेंडन उन्हें समझा बुझाकर शांत करता है। वो उनसे कहता है कि अभी के लिए हम सभी सुरक्षित हैं और हमें रेस्क्यू टीम का इंतजार करना होगा। एवा अपने फोन को चेक करती है, लेकिन वहाँ पर कोई सिग्नल नहीं होता है। वो कहती है कि प्लेन में बहुत बड़ा छेद है तो उन्हें तैरकर बाहर चले जाना चाहिए। ब्रेंडन बताता है कि हमारे बचने के चांस बहुत कम हैं, बाहर कुछ भी हो सकता है, इसीलिए हमें इंतजार करना चाहिए। फिर डेनियल बताता है कि प्लेन के दुर्घटनाग्रस्त होने से पहले पायलट ने भी मदद के लिए सूचना जरूर भेजी होगी, इसलिए मदद जल्दी ही आ सकती है। ब्रेंडन कहता है कि प्लेन में बैकअप ऑक्सीजन जरूर होना चाहिए। डैनियल बताता है कि प्लेन के पीछे की ओर ऑक्सीजन सिलेंडर है, लेकिन जब वो देखते हैं तो सिलेंडर खाली होते हैं। तभी मार्डी बताती है कि पैसेंजर में किसी के पास एक ऑक्सीजन टैंक था, इसीलिए ब्रेंडन उस ऑक्सीजन टैंक को लाने के लिए पानी में जाने लगता है। तभी उसके जाने से पहले मार्डी उससे कहती है कि वो उसके पति की हैट को लेकर आए ताकि वो याद के तौर पर उसे हमेशा अपने पास रख सके। फिर ब्रेंडन पानी में गोता लगाता है और पानी में डूबे हुए लोगों की जांच करने लगता है। फिर उसे मार्डी का पति मिल जाता है और वो उसकी हैट ले लेता है। तभी हम देखते हैं कि प्लेन के बाहर कुछ तो है, लेकिन ब्रेंडन नोटिस नहीं कर पाता। फिर ऑक्सीजन टैंक लेने के लिए आगे बढ़ता है। वो छेद की जांच किए बिना ही ऑक्सीजन टैंक को ले लेता है। फिर वो कुछ खाने का सामान लेने के लिए आगे बढ़ता है कि तभी उस पर एक खतरनाक शार्क हमला कर देती है। ये शार्क उस छेद से ही अंदर आई थी। ब्रेंडन शार्क के साथ काफी संघर्ष करता है और उससे बचने की पूरी कोशिश करता है। इधर एवा और उसके दोस्त काफी परेशान हो जाते हैं क्योंकि पानी की लहरें इशारा करती है कि कुछ तो हो रहा है। अचानक ब्रेंडन पानी से बाहर निकलता है और हम देखते हैं कि उसके शरीर से बहुत ज्यादा खून बह रहा होता है और धीरे धीरे उनकी तरफ बढ़ता है। उन्हें वहीं पर रुकने के लिए भी कहता है। ब्रेंडन एवा से माफी मांगता है। फिर वो उन्हें ऑक्सीजन सिलेंडर और मार्डी के पति की हैट को दे देता है। इसके बाद शार्क ब्रेंडन को पानी के अंदर खींच लेती है। वो भी शार्क की पूंछ को देखकर घबरा जाते हैं।
शार्क ब्रैंडन को खा जाती है। फिर वो डरकर केबिन के अंदर चले जाते हैं। फिर वो आपस में बात करते हुए कहते हैं कि उन्हें इंतजार करते रहना चाहिए। फिर मार्डी काइल के हाथ को देखते हुए उसके हाथ का ट्रीटमेंट करने लगती है। वो बताती है कि वो एक नर्स थी। इस दौरान काइल बहुत जोर से चिल्लाता है। मार्डी कुछ मैगजीन और पट्टियों का इस्तेमाल करके उसके हाथ को बांध देती है। इसके बाद हमें एक हेलीकॉप्टर को समुद्र के ऊपर उड़ते हुए दिखाया जाता है। उनके ऊपर सख्त आदेश होते हैं हवाई जहाज को ढूंढने के लिए, क्योंकि यात्रियों में से एक गवर्नर की बेटी भी होती है। बहुत देर तक उड़ने के बाद भी उन्हें कुछ दिखाई नहीं देता। इधर पैसेंजर हवाई जहाज को हिलता देख परेशान हो जाते हैं। ऐसा लग रहा था जैसे हवाई जहाज फिसल रहा हो। जेड घबराहट में काफी नेगेटिव सोचने लगता है। फिर डेनियल ऑक्सीजन सिलेंडर को खोल देता है जिससे कि वो सही से सांस ले सके। तभी वो लोग देखते हैं कि पानी का रंग लाल होने लगा है। यहाँ हमें पता चलता है कि शार्क डूबी हुई लाशों को खा रही होती है। फिर प्लेन थोड़ा हिलने लगता है और वो देखते हैं कि प्लेन के बाहर भी शार्क घूम रही होती है और वो तैरते वक्त जहाज के हिस्सों से टकरा रही होती है। शार्क को देखकर रोज बहुत डर जाती है। फिर एवा उसे समझाती है कि वो चिंता ना करे, उसे यकीन है कि हमें कोई ना कोई बचाने के लिए जरूर आ जाएगा। समुद्र के ऊपर हेलीकॉप्टर उड़ रहा होता है, लेकिन उन्हें अभी तक कुछ भी नहीं मिला। उनका ईंधन भी जल्दी ही खत्म होने वाला होता है। इधर एवा पानी के स्तर को ध्यान से देखती है और कहती है कि पानी को ऊपर तक आने के लिए लगभग तीन से चार घंटे लग सकते हैं। तभी वो छत की तरफ देखते हैं कि छत से पानी रिस रहा होता है। फिर वो अंदाजा लगाते हैं कि पता नहीं प्लेन इतनी देर तक रुकेगा भी या नहीं। अचानक से प्लेन फिसलने लगता है। सभी यात्री प्लेन को मजबूती से पकड़े रहते हैं। प्लेन कई मिनटों तक फिसलता रहता है। फिर वो एक जगह आकर रुक जाता है, लेकिन इसके चलते पानी का स्तर बहुत जल्दी बढ़ जाता है। अब सभी लोग सोचने लगते हैं कि अगर उन्हें जिंदा रहना है तो तैरकर ही बाहर निकलना होगा। इस पर एवा कहती है कि हमारी सबसे बड़ी मुसीबत शार्क है और सबसे पहले उससे बचने के लिए कुछ करना होगा। इस पर रोज कहती है कि उसकी टीचर ने बताया था कि शार्क को बुलबुले पसंद नहीं आते और सतह तक सांस को रोक पाना किसी के बस की बात नहीं। तभी काइल को याद आता है कि कुछ लोग डाइविंग सूट के साथ यात्रा कर रहे थे। डेनियल उन्हें बताता है कि वो चीज बैरिज होल्ड में है और वहाँ एक हैज है जिससे उन्हें निकाला जा सकता है। डेनियल बताता है कि वो ऑक्सीजन टैंक खाली ही होंगे क्योंकि उनके साथ प्लेन में अनुमति नहीं दी जाती। एवा सोचते हैं कि स्कूबा इक्विपमेंट अभी भी काम के हो सकते हैं, लेकिन जेड इस पर भी नेगेटिव सोचता है, जिसे सुनकर एवा बाथरूम में चली जाती है और अपने आप को मोटिवेट करती है। इस दौरान प्लेन भी चरमरा रहा होता है। फिर एवा बाथरूम से बाहर आती है और वो रोज को बताती है कि डरना बुरी बात नहीं है। बाहर हेलीकॉप्टर में केवल पंद्रह मिनट का ईंधन ही बचा होता है। तभी उन्हें प्लेन के टूटे हुए हिस्से तैरते मिलते हैं। इसलिए प्लेन को खोजने के लिए दो गोताखोर समुद्र में कूद जाते हैं और वो जल्दी ही प्लेन को ढूंढ लेते हैं। जैसे ही वो प्लेन के पास पहुंचते हैं तो सभी पैसेंजर खिड़की से इशारा करने लगते हैं। एक गोताखोर खिड़की के पास आता है तो दूसरा गोताखोर छेद की तरफ जाता है। गोताखोर खिड़की के पास आकर बताने की कोशिश करता है कि अब सब ठीक है।
तभी एक शार्क उसके पीछे आ जाती है। सभी यात्री उसे बताने की कोशिश करते हैं कि उसके पीछे शार्क है। वो पीछे मुड़कर देखता है तो उसे कुछ भी दिखाई नहीं देता। जैसे ही वो यात्रियों की तरफ मुड़ता है तो उस पर शार्क हमला कर देती है और उसे जान से मार देती है। प्लेन के ऊपर से डरावनी आवाजें आने लगती है। तभी हम खिड़की के बाहर देखते हैं कि गोताखोर के जिस्म के हिस्से अलग अलग तैर रहे होते हैं। पहले गोताखोर के मारे जाने के बाद वो दूसरे गोताखोर का प्लेन के अंदर इंतजार करते हैं। फिर वो मान लेते हैं कि दूसरा गोताखोर भी मारा जा चुका है। बाहर हेलीकॉप्टर का ईंधन भी खत्म होने वाला है, इसीलिए वो वहां से जाने लगते हैं। अब उनके पास वहां की लोकेशन होती है और बैकअप के लिए सूचना भी भेज देते हैं। इधर एवा कहती है कि यदि दूसरा गोताखोर मर गया होगा तो हम उसके ऑक्सीजन टैंक को यूज कर सकते हैं। एवा पानी के अंदर कुछ देखती है, लेकिन वो कंफ्यूज होती है कि आखिर वो चीज क्या है। जेड सीटों के ऊपर चलकर देखने की कोशिश करता है, लेकिन उसका पैर फिसल जाता है और पानी में गिर जाता है। इसके बाद सभी परेशान हो जाते हैं क्योंकि पानी शांत हो जाता है। तभी जेड पानी से हंसते हुए बाहर निकलता है क्योंकि वो उन सभी के साथ मजाक कर रहा था, लेकिन इस मजाक के कारण जेड को पानी से निकलने में वक्त लग जाता है और शार्क उसे ढूंढ लेती है और उस पर हमला कर देती है। शार्क उसके एक पैर को अपने मुंह में दबा लेती है। सभी यात्री मिलकर जेड को दूसरी तरफ से खींच रहे होते हैं। इस संघर्ष के दौरान जेड अपना एक पैर गंवा देता है। उसके पैर की हालत को देखकर मार्डी रोज को एक पर्दे के पीछे खड़ा कर देती है। फिर मार्डी उसके खून को रोकने के लिए सीट बेल्ट को उसके पैर पर बांध देती है। इसके बाद जेड काफी परेशान हो जाता है क्योंकि अब वो किसी भी खेल में नहीं खेल सकेगा। अब यहाँ से जल्द से जल्द निकलने के लिए स्कूबा इक्विपमेंट के बारे में सोचने लगते हैं। फिर डैनियल हैच को खोलता है, लेकिन वो देखता है कि स्टोर के अंदर काफी पानी भर चुका है। इसके बाद एवा एक फ्लैश लाइट के साथ पानी में कूद जाती है और जरूरी सामान को ढूंढने लगती है। इसी बीच बैग के पीछे कुछ तैर रहा होता है, लेकिन एवा उसको नोटिस नहीं कर पाती। उसे स्कूबा डाइविंग सूट मिल जाता है। तभी एक ऑक्टोपस उस पर हमला कर देता है। इस दौरान उसकी फ्लैश लाइट भी बुझ जाती है। ये देखकर सभी लोग चिंतित हो जाते हैं कि तभी एवा स्कूबा इक्विपमेंट के साथ हेज से बाहर निकलती है। फिर वो बैग को ओपन करते हैं। बैग खोलने पर उन्हें पता चलता है कि उनमें केवल चार सूट है। उसी समय उनके प्लेन से कुछ टकराने लगता है। वो विंडो से बाहर देखने की कोशिश करते हैं, लेकिन आसपास उन्हें कुछ भी दिखाई नहीं देता। फिर वो सोचते हैं कि वो शार्क ही होगी। जब वो पीछे मुड़ते हैं तो देखते हैं कि जेड मर चुका है। जब वो पीछे मुड़ते हैं तो देखते हैं कि जेड मर चुका है। एवा उसकी छाती को दबाती है। फिर मार्डी उसे पीछे खींचकर समझाने लगती है कि अब वो मर चुका है, अब कोई भी कुछ नहीं कर सकता।
अचानक प्लेन का संतुलन बिगड़ने लगता है और वो फिसलने लगता है, लेकिन वो जल्दी ही रुक जाता है क्योंकि कॉकपिट टूट जाता है, जिससे प्लेन का बैलेंस बन जाता है। एवा देखती है कि पानी का लेवल बहुत जल्दी बढ़ रहा है, इसलिए यहाँ से निकलने के लिए उन्हें अभी कुछ न कुछ करना होगा। रोज की स्कूल वाली बात को याद करते हुए शार्क पर बुलबुले छोड़ने का प्लान करने लगते हैं। वो छोटे टैंक में ऑक्सीजन से आपातकालीन मास्क का उपयोग करने वाले थे। काइल ये सुनकर परेशान हो जाता है कि सभी को तैरकर बाहर जाना होगा, क्योंकि बचपन के किसी हादसे की वजह से वो तैर नहीं पाता है, उसे तैरना बिल्कुल भी नहीं आता। फिर एवा और रोज उसे तैरने के लिए मोटिवेट करते हैं और काइल मान जाता है। इसके बाद एवा सभी आपातकालीन मास्क को इकट्ठा करने लगती है। इसी बीच शार्क प्लेन से टकरा रही होती है, जिससे प्लेन की छत में क्रैक आने लगते हैं। अब सभी लोग डाइविंग सूट पहनने लगते हैं। मार्डी बिना सूट के ही जाना चाहती है। उसका मानना था कि वो सभी लोगों की रफ्तार को धीमा कर देगी। जेड को अलविदा कहने के बाद सभी लोग पानी में उतर जाते हैं। तभी प्लेन नीचे खाई की तरफ खिसकना शुरू कर देता है। प्लेन का कॉकपिट भी टूटकर खाई में गिर जाता है, जिससे उनकी मुसीबत और भी बढ़ जाती है। मार्डी रोज और एवा को पहले जाने का कहती है। फिर वो प्लेन के अंदर तैरने लगते हैं कि तभी शार्क उनका रास्ता ब्लॉक कर देती है। एवा ऑक्सीजन क्लस्टर को खोल देती है, जिससे बुलबुले निकलने लगते हैं, जिससे शार्क डरकर भाग जाती है। फिर वो आगे बढ़ने लगते हैं। इसके बाद काइल और डेनियल भी पानी में उतर जाते हैं। पानी का स्तर ज्यादा बढ़ने लगता है, जिससे मार्डी घबराकर सोचने लगती है कि वो उन तक नहीं पहुंच पाएगी, इसलिए वो वहीं पर रुक जाती है और अपने पति को याद करने लगती है। बीच रास्ते में काइल घबरा जाता है और वापस तैरकर एक छोटे एयर पॉकेट में अपना सर निकालता है। डैनियल उसकी मदद करने के लिए वापस मुड़ता है कि तभी एक शार्क काइल पर हमला कर देती है और उसे मारकर खा जाती है। डैनियल अब एवा और रोज से मिलने के लिए उनकी तरफ तैरता है। फिर वो तीनों मरे हुए डाइवर के टैंक को खोजने लगते हैं। टैंक मिल जाने के बाद वो अपने फेफड़ों को ऑक्सीजन से भरते हैं। फिर एवा डैनियल और रोज को टैंक के साथ प्लेन के बाहर भेज देती है, लेकिन जब वो भी निकलने वाली होती है तो शार्क उसके सामने आ जाती है। शार्क को देखकर एवा वहीं पर रुक जाती है और कोई भी आवाज नहीं करती, जिससे शार्क उसे नोटिस किए बिना ही घूमकर वापस चली जाती है। लेकिन शार्क की पूंछ से उसका मास्क हट जाता है। तभी एवा को पता चलता है कि और भी शार्क उसकी तरफ आ रही होती है, इसीलिए वो प्लेन के सामने की तरफ तैरने लगती है। ठीक उसी समय प्लेन तेजी से खाई में गिरने लगता है, जिसकी वजह से एवा को तैरने में दिक्कत होने लगती है। फिर वो एक एक सीट को पकड़कर आगे की ओर तैरने लगती है। फिर वो प्लेन की विंडो से बाहर निकलती है और ऊपर की ओर तैरने लगती है। तभी वो प्लेन से टकराने वाली होती है, लेकिन वो किसी तरह बच जाती है। प्लेन खाई में गिर जाता है। अब एवा सतह के ऊपर जाने से पहले ही बेहोश हो जाती है, क्योंकि उसकी ऑक्सीजन खत्म हो चुकी होती है, लेकिन सूट की वजह से धीरे धीरे ऊपर जाने लगती है। वो जल्दी ही पानी के ऊपर आ जाती है। उसे जल्दी ही होश आ जाता है और वो जोर जोर से सांस लेने लगती है। फिर एवा अपने चारों ओर देखती है, उसे कुछ भी दिखाई नहीं देता।
जिससे वो घबरा जाती है। फिर कुछ देर बाद वहां पर हेलीकॉप्टर आ जाता है, उसे पानी से बाहर खींच लिया जाता है। हेलीकॉप्टर के अंदर डैनियल और रोज पहले ही बैठे होते हैं। रोज एवा से अपनी दादी के बारे में पूछती है। इस पर एवा उसे बताती है कि हम उन्हें नहीं बचा पाए। रोज अपने दादा दादी की याद में अपनी प्यारी चीजों को पानी में फेंक देती है और इसी के साथ ये मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है। लेटेस्ट मूवी को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks for watching.